Hey guys, welcome back to my channel the smart investor. So guys, यहाँ पे हम बात करने वाले Cummins India लिमिटेड कंपनी के बारे में। यहाँ पे ये कंपनी का आपको स्पेसिफिक आपको target बताने वाली हूँ, साथ में आपको ये भी बताऊँगी इसका जो शेयर प्राइस है वो कहाँ को बाय करना है, इसका ब्रेकआउट लेवल क्या रहेगा, क्या, कितना क्या target रहेगा, लाइक ओवरऑल सारी चीज़ों की हम बात करेंगे आज की वीडियो में। सो गाइस, वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। सो चलिए वीडियो के बारे में बात कर लेते हैं यहाँ पे Cummins India के बारे में। सो आपको तो पता ही है कि इसका क्लोजिंग कितने पे होता लास्ट फ्राइडे को। सो ये one thousand two hundred ninety two point eight seventy पे इसका क्लोजिंग हुआ था। ओवरऑल इसने का three point forty two percent का रिटर्न दिया। देखा जाए तो forty two point eighty rupees ये अब गया था and forty two point eighty rupees पर शेयर के पीछे इसने इतना रिटर्न दिया था। सो, जिसने भी लाइक ऑप्शंस में फ्यूचर में जिसने भी ट्रेड किया रहेगा ना, आपको तो पता ही है कि अक्टूबर का जो एक्सपायरी था वो हो चुका है। सो, उसमें भी जिसने ट्रेड करेगा उसका एक अच्छा खासा रिटर्न मिला रहेगा। जिसने भी Cummins India में ट्रेड करेगा उसकी बात कर रही हूँ मैं। सो, आपको तो पता है Cummins India का Lot Size कितना, 600 का इसका Lot Size है। मल्टीप्लाई अगर 42 भी पकड़े सो ओवरऑल इसने कितना रिटर्न दिया, ओवरऑल इसने कितना कितना अगर हम कैलकुलेट भी करें सो 25,200 का इसने रिटर्न दिया है। चलो किसी ने पच्चीस हज़ार दो सौ रुपये नहीं कमा रहेगा, एटलीस्ट उसने आठ सौ, नौ सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ रुपये तो कमा रहेंगे। जिसने भी लाइक इक्विटी में जो ट्रेड करते हैं या फिर जो भी लाइक इंट्राडे करते, जिसने भी इसमें ट्रेड किया रहेगा उसको तो रिटर्न्स मिला रहेगा। अभी उनके ऊपर डिपेंड उन्होंने कहाँ पे उन्होंने एंट्री लेवल बनाई है, कहाँ पे उन्होंने एग्जिट लेवल उन्होंने बनाई है, सो उनके ऊपर डिपेंड करता है। बट उसको प्रॉफिट डेफिनेटली हुआ रहेगा जिसने भी इसमें ट्रेड किया रहेगा। एंड देखा जाए अगर आज का अगर आपको बताऊँ कहाँ पे इसको बाय करना है, तो आपको एक कैंडल का जो इसका हाई दिख रहा है यहाँ पे आपको बाय करना है। तेरह सौ का जो आपको शेयर दिख रहा है, जस्ट सेकेंड मैं इसको थोड़ा ही कर देती हूँ। सो ये जो तेरह सौ का जो आपको लेवल दिख रहा है यहाँ पे, ये यहाँ पे आपको बाय करना है। क्यों? Because आपको एक चीज़ आपको एक रीज़न यहाँ बता देती हूँ आपको। ये कैंडल्स के आपको हाई दिख रहा है यहाँ पे, दो कैंडल्स का देखिए, ये अगस्त से चला, अगस्त से लेकर अक्टूबर तक का पूरा बता रही हूँ। यहाँ पे कैंडल्स के जितने भी हाई देखो, यहाँ पे क्या हुआ, इसने लेवल ब्रेक नहीं किया, बट ये जो कैंडल्स ने ऑलरेडी इसने ब्रेकआउट का लेवल इसने दे दिया, सो इसने ये कैंडल्स का इसने हाई ऑलरेडी तोड़ दिया है। बट अगर आपको बाय करना है तो ये कैंडल का जो कैंडल की हाई लेवल तेरह सौ के ऊपर ही आपको बाय करना है। क्यों? Because यहाँ पे अगर आप देखिए ये कैंडल्स का ऐसा हुआ है ना कि यहाँ तक गया है, वापस हाई मार के वापस आके नीचे आके गिरा है। देखो यहाँ तक आके वापस आके नीचे तक गिरा है। सो ऐसा क्या इसमें कि आपको लॉस के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। सो आपको वही बता रही हूँ कि इसने ये लेवल का इसने ब्रेकआउट ऑलरेडी दे दिया है। सो आपको तेरह सौ के ऊपर ही आपको बाय करना, लाइक तेरह सौ पाँच, तेरह सौ छः रुपये के ऊपर यहाँ पे आपको आसपास में इसके यहाँ पे आपको बाय करना है। एंड जो लाइक फ्यूचर में करना चाहते हैं ट्रेड उसको आप मंथ एंड तक पूरा रख लीजिए, आपको डेफिनेटली आपको अच्छा खासा रिटर्न्स मिलेगा। जो लाइक इंट्राडे इक्विटी भी करते हैं, इक्विटी में ट्रेड भी करते हैं, उनको भी अगर एक दो हफ्ते के लिए भी रखोगे डेफिनेटली आपको एक अच्छा खासा रिटर्न्स मिल जाएगा Cummins India में अगर आप ट्रेड करोगे तो।
सो आई थिंक सो मैंने आपको बता दिया है कि इसका लेवल कहाँ पर आपको बाय करना, एंट्री लेवल आपको कहाँ को, आप कहाँ को बनानी है। अब एग्जिट लेवल वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, बट आपको ज़्यादा आपको वेट नहीं करना, बिकॉज ऐसा भी होता है कि आपको चालीस से पचास रुपये का रिटर्न देता है, जुप करके नीचे भी आ सकता है ये। सो आपको ज़्यादा आपको लालच नहीं करना है, पैसा मिल रहा है, दिख रहा है, निकल जाइए, ज़्यादा आपको वेट नहीं करना है। सो आई थिंक सबके डाउट क्लियर हो गए हैं। सो गाइस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.